हालो फ्रेंड्स मेरी रिता कदम फ्रेंड्स मेरे चैनल के हजार सब्सक्राइबर हो चुके हैं आप लोगों को बहुत बहुत थेंक्यू मैं आशा करती हूं कि आप ऐसी मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहेंगे है तो थेंक्यू विरि मच तो फ्रेंड्स आज में आपको यह शोपीस बताने जा रही ही यह देखे फ्रेंड्स यह बहुती खुब्सूरत शोपीस है यह बनाना भी बहुत बहुत ईजिय है और इसको आप सेंटरल टे ê detto पे रख सकते हैं आप एनिधिंंग कहीं भी इसको उस कर सकते हैं और ये शोपी इस चार भगों में बनता है जिसी ये जो उपर का पार्ट है ये अलग बनेगा फिर ये बनेगा फिर अपनी बीच का ये बना के एंड में ये चोथी स्टेज पे इसको जोइंट करेंगे तो सबसे सबसे डालेंगे अपन ये देखें ये ये क्रोशे से बनिए ये दिखें ये दिखेंगे अब मैं पंदरा फंदे डालूंगे इस चीज को बनाने के लिए गरतन इसकी ये दिखेंगे ये जी वर्ण तू थ्री फोर पाइव सिक्स सेवन एट नाइन तैन इलेवन त्वेल थर्टीन फोर्टीन और ये फिप्टेन ये दिखेंगे ये आप एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस क्यारा बारा तेरा चुदा पंदरा अब ये पंदरा हो गई ये पूरी अपनी इसकी लंबाई हो गई अब ये पंदरा के आ अब इसको बनाना कैसा है? ये एक इमसी लेक इएक इसकी चुछा के छोड़ दें य धारल इक श dal आरिके ये आंप इसकी बनद ग तरहीं तो करेंगे इसमें डाला ये तीन, इसमें डाला ये चार, ऐसी अपने को यहां तक यह 15 बुनना है, एक बार और देख लेजी यह देखें, तो यह तीनों को एक साथी बंद करना है, इसे यहां तक आपको बुन के लाना है, यह देखें फ्रेंड, मैंने 15 फंदे डाले थे, और यह 15 बंद बुन लियें, अब यह फर्स्ट रो कम्प्लीट हो गई है, एक लाइन पूरी हो गई, ऐसी अपने को 6 लाइन बनाना है, तो यह फर्स्ट रो हो गई, अब सेकेंड रो, सेकेंड रो में क्या करेंगें, यहां पर फिर एक फंदा बुन लिया, उसके बाद फिर से यह जो 15 ब यह 3, यह 4, यह 5, यह 6, ऐसे यहां तक बुनते वे, सेकेंड रो कम्प्लीट करेंगे, इसी प्रकार यह फर्स्ट रो हो गई, सेकेंड रो हो गई, थर्ड, फोर्थ, फिप्त और शिक्त, छे रो, मतलब छे लाइन अपने को तयार करनी है, यह देखिए फ्रेंड्स, मैंने खे लाइन पूरी कर लिए, यह देखिए, वन, टू, थरी, फोर, फाइब, सिक्स, अब यह 6 रो कम्प्लीट हो गई है, तो इसको अपन बंद कर देंगे, यह अपनी एक कम्प्लीट हो गई है, यह देखिए, यह देखिए, वह देखिए, इसी अपने को यह छे बदक, एक तो आपने को ये 6 गर्दन बनाना है, है ना, तो ये देखें मैंने बना के ये रखी है, तो ये ऐसी ये 6 गर्दन तयार हुए, अब अपन चलते हैं इस वाले भाग पे, ये इसको बोडी का भाग, इसको बनाने के लिए आपको 40 फंदे डालना है, जैसी अपने इसमे 15 फंदे डाले थे, चैन डाले 15 फंदे बनाये थे, उसी प्रकार अब इसके लिए अपने को 40 फंदे करना है, 40 फंदे, तो ये देखें, 40 फंदे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ये देख, ये मैंने 40, 40 फंदे डाल दिया, अब इनको भी जैसे ये बनाई थी न अपने को, उसी प्रकार बनाना है, ये अपन ने एक बंदा और ये बना लिया, ये धागा लिया, इसको फर्स्ट को छोड़ा, सेकेंड में डालके, ये 1, ये सेकेंड में डाला, 2, ये 3, ये 4, ये 5, 6, 7, 8, ये आपने को यहां तक बुर्णा है, ये देखेंगे फ्रेंट्स, ये मैंने 40 बना लिया है, ये न, 40 फंदे डाले थे, तो उसके उपर ये बना कर मैंने पूरी कम्प्लेट कर ले, अब ये 1 रो, जिनसे 1 लाइन पूरी हो गई है, अब इसमें क्या करना है, दो-दो लाइन बनेगे, तो ये एक हो गई पूरी, अब इसके बाद एसी के इसी इसमें पर एक लाइन और बनाना है, ये 1, तू त्री ये देखें ये मैंने दो लाइन कम्प्लीट कर लिए ये एक और ये दो ये दो रोग कम्प्लीट होने का आद आप क्या करेंगे चार फंदे इधर बंद करेंगे और चार फंदे इधर बंद करेंगे तो ये कैसे बंद करेंगे आप यह देखें। अब 40 ते अपने फंदे तो आप 32 फंदे फंदे बुनदे तो यह चार फंदे पहले बन करते हैं तो यह देखें। यह इसमें डालके यह देखें। और इसको इसमें एक बंद हो गया है? दो तीन और ये चार ये चार फंदे बंदो गए एसी धर्गे करेंगे अब ये चार फंदे बंद करने के बाद अपने को बद तीस फंदे एसे ही बुनना है इस प्रकार के तो ये देखें, पहले ये एक फंदे चेन ले लिए ये वण टू ऐसे करके 32 फंदे तक यहां तक बुनना है यह देखे चार फंदे इधर बंद किये थे और फिर यह इधर से यह पूरे अपने यह 32 फंदे बुने और यह इधर के चार फंदे बचे हैं इनको इसी छोड़ देंगे अब अपन इधर से पलट लेंगे यह इस है अब यह पलटने के बाद वापिस से डो लाइन करेंगे जो बट्येस फंदे हैं इन्हीं को यहां से लेगे यहां तक बुँझते वे दो लाइन कंपलेट करेंगे इनको इसी प्रकार बुनते में यहाँ तक लाएंगे तो एक लाइन पुरी हो जाएगे और उसके बाद एक लाइन और करना है तो दो line complete करेंगे यह देखे यह two line complete हो गई यह जो अपने चार इधर बन किये थे और चार इधर बन किये थे उसके बार यह एक दो यह complete हो गई अब फिर चार इधर बन करेंगे और चार इधर बन करेंगे तो अब बचेंगे अपने पाद 24 फंदे फिर उन 24 फंदे की भी दो लाइन कम्प्लेट करना है तो यह देखें यह देखें एक वान टू त्री और यह फोर अब जब चार फंदे इधर बंद हो जाएंगे और चार इधर बंद हो जाएंगे तब बीच में बचेंगे अपने 24 फंदे तो उन 24 फंदे की भी अपने को दो लाइन करना है तो लाइन कम्प्लेट करना है यह देखें यह चार इधर बंद करें और चार इधर बंद करें यह अपनी हो गए 24 फंदे तो अब इनके उपर दो लाइने कम्प्लेट करना है तो ये दो line complete करते हैं है अपन ये देखो ये मैंने दो line पूरी कर लिए है अब ये बनते बनते कुछ इस प्रकास से दिखेगा ये देखे ये से अब एक बार और 4 फंदे अपन इधर बन करेंगे चार इधर बंद करेंगे अपने बीच में बच जाएंगे 16 फंदे के बाद दो लाइन बनाना है हर बाद यहाँ पर भी अपन बंद करेंगे वाली लाइन नहीं गिनना है वो बंद करने के बाद दो लाइन करना है फिर बंद करने वाली लाइन को नहीं गिनना है उसके बाद दो करना है और अब यह जो बंद करूंगी इसकी लाइन को नहीं गि तीन, चार यह चार फंदे इदर बंढ़ करके 16 फंदे यह बुनेंगे और बाग की पिछे 4 को छोड़ देंगे ओपिर उसके बाद दो लाइन बुनना है और यह 16 फंदे बुने और यह 4 इदर के छोड़ दिये अब 2 लाइन बुनना है अब ये इसके पूर 16 फंदों की दो लाइन पूरी करना है ये देखे ये मेरे 16 फंदे बच्चे थे इंड में इसकी भी मैंने दो लाइन पूरी कर ली और अब इसको बद कर देंगे ये complete हो गया अब ये अपने मिले कोने 1, 2, 3, और ये 4 कोने अब अपने को 6 बदक बनाना है तो ये ऐसे अपने को 6 बनाने है ये body shape के ये 6 बनाने है और ये 6 इनकी गरदन बना है तो ये देखे ये देखे ये 6 ये तयार है 6 तयार है अब इन पर क्या कर रहेंगे अब इन पर थोड़ी से अपने को 6 लगानी पड़ेगी जैसे 1 लगेगी और फिर ये इसको इससे joint करते है एक सिलाई ऐसे लगेगी तो ये अपने को इसको इसे लेना है अब ये जो 16 फंदे थे इसको इसे पलट के ये जो बड़ा 40 फंदे का इधर का area इसको आप एसे करें यह देखें ठीक है यह देखें यह 16 फंदे का जो यह नीचे चला गया और यह 40 फंदे का उपर आ गया अब यह अपनी यह लेना है नेक गर्दन इसको भी इस प्रकार से यह यहाँ पर एसी जॉइंट होगी तो पहले अपन इसको सिल लेते है इसको सिलने के लिए क्या करना है इसको उपर का अपन यह जहाँ पर यह चोज बनाएंगे यह इसकी चोज बनाएंगे उत्ता इसको ऐसा खुला छोड़ना है थोड़ा सा भाग इसको ऐसा खुला छोड़ना है बागी का ये अपन सिल देंगे ये इतना छोड़के इसको अपन सिल देंगे ये नौट लगा लो या ये अंदर चली जाएगी ये देखे अब ये अपन इतना भाग इसको उपर का खुला छोड़के ये मेरा वाइट कलर का है मैं इसको वाइट कलर के धागे से ही सिल रही हूँ थोड़ी सी पक्की सिलाई कर दें आप ये देखे इसको इधर अपने ये उपर की साइड में इतना खुला छोड़के यहाँ पर नीचे तक पूरा सिलना है इसको इसकी सिलाई करना है इसे कॉर्नर कॉर्नर पर से इसे लेके आप थोड़ा से से टाइटली इस पे सिलाई लगा ले ये देखे मैंने इसको इधर खुला छोड़के नीचे तक सिलाई लगा लिए अब ये जो अपना भाग ये जो 40 फंदे थे इनको उपर रखना है और 16 फंदे को नीचे रखना है अब इनको इसा बिल्कुल बराबर कर लेंगे बराबर करके जो अपना सिलाई वाला हिस्सा है इसको इसके साथ अटेच कर देंगे इसके साथ इसे अटेच करके इसी सिलाई लगाना है तो इसी सिलाई लगाना है इसकी सिलाई ऐसे लगी कि ये बिल्कुल ये पीछे के भी अपने बरोबर होने चाहिए ये देखें और ये इसके ये सिंगल वाला ये ये एरिया ये इसे लेकि इसमें इसमें ये सिलाई लगाने ये देखें यहां तक ये बीच में से निछलना है अपने को यहां पर होल चाहिए ये इस प्रकार से सिलाई लगाई देखें ये ये दोनों बराबर है ये मैंने यहां से यहां तक लगा दी अब इसको पक्का हो जाएगा इसलिए मैं वापस पलटके इधर से इधर आ जाओंगी ये देखें मैं इसको वापस से इधर से पलटके इधर की लगा दूगी ताकि ये भी पक्का भी हो जाएगा और अपने को सिलने में सुवीदा भी रहेगी ये देखें मैं यहां सिलाई तक आ रही हुए इधर तक ले आई थी और फिर इधर से वापस में इधर ले आई ताकि वो पक्का भी हो गया और फिर मुझे इधर की साइड में यहां तक सिलाई तो इसको भी इधर तक सिलूंगे क्योंकि बीच में अपने को यहां पर यह इसकी सिलाई नहीं करना है तो अब मैं इसके में यह देखें, यह करके अब देखें यह यहां तक मैं सिल चुकी हूँ, ठीक बीच इसके सेंटर को इसके सेंटर से जोइन करके यहां से यहां तक सिला, फिर मैं पलट के इधर आ गई, अब वापस इधर से यहां तक लेकर आती हूं, यह देखें थोड़ी सी इसके सिलाई को टाइट लिए पक्की करना है, क्योंकि जैसे अब मैंने इसको लगाने के लिए इसमें यह रखें, यह देखें, यह जब्बियां, यह इस तरह की जब्बियां मिलती हैं बाजार में, आप इनको लगा दोगे तो यह, इसमें यह देखें, यह होल लख रखने के लिए कोई दिक्कत नहीं कि यह गहें इसको इस-स प्रकार से यह पक्का सिल्टेत जाये अभी अपने इधर का थोड़ा सा बच गया है तो यह द्हका इधर से लेते हुए मैं इसको इधर तक लाके थोड़ा से कमप्लेट कर लेते हैं यह धर का थोड़ा छूट चुका था वो सिलते सिलते इसा कभी हो जाता है यह देखें यह मुझे बिल्कुल बराबर इसके तक लाना है और मेरे यह दोनों बराबर होने चाहिए यह देखें यह इसे यह देखें यह ना तो यह हमें आना अब ये मेरे पूरे बराबर हो चुके हैं, ये देखें, ये मेरा बराबर भी हो गया और ये मेरे सिल चुके हैं, ये इसका सेंटर लेके, ये इसका सेंटर लेके, इसको इसा डबल करिया था, ये इसा, और ये इसका सेंटर निकाला, और ये जो अपने सिलाई करी, इससे अलवा है प्रवूरा होने कर अब यहां पर पूरी सिताही लगा देंगे अपने यह而已 करते हुए यहां पर पूरी इठो गई है और यह यहाँ पर भी अपना यह इसमें आप देखें तो इसको इसी प्रकार सिलना है जैसे अपन यह सिलते हैं यह इसका यह जोड़ लेके आपको इसको इसी डबल फोल्ड करना है सोला फंदे नीचे जाएंगे चालीस फंदे सुख पर आएंगे और इसकी बिब्कुल सेंटर में रखके ऐसे सिलाई करना है तो यह देखें तो यह दो भाग तयार हो गए इसके आगे का मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी सो फ्रेंड मेरी वीडियो देखते रहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें सो थैंक यू